Guys, this is VIVEK PANDEY and you are watching Komal Intermediate Classes. English grammar की सीरीज 16 में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट vocabulary एंड इन सभी की PDF आपको हमारे कमेंट बॉक्स के सेक्शन में प्रोवाइड कर दी जाएगी। और साथ ही अगर आपने पहले के वीडियो को नहीं देखा है तो उन सभी के लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, जहां से इजीली आप उसे देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए one word substitution, synonyms and root words की एक नई सीरीज़ लेके आए हैं, तो वीडियो को प्लीज़ ध्यान से देखें, वो पूरा देखें। चलिए फिर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है a person who talks too much, यानी एक व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा बातें करता है उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं गैरुलस। स्पेलिंग होती है G A double R U L O U S, garrulous means होता है बहुत बोलने वाला। ओके, सेकंड क्वेश्चन है the deliberate murder of a whole community or race, यानी एक पूरे समुदाय या एक जाति की जानबूझकर की जाने वाली हत्या को हम क्या बोलते हैं? जेनोसाइड। स्पेलिंग होती है G E N O C I D E, genocide means होता है जाति संहार। ओके, थर्ड क्वेश्चन है अ चाइल्ड ऑफ अनयूजुअल और रिमार्केबल टैलेंट, यानी असामान्य या उल्लेखनीय प्रतिभा का एक बच्चा, उसे हम बोलते हैं जीनियस। स्पेलिंग होती है G E N I U S, genius means होता है प्रतिभावान। ओके, फोर्थ क्वेश्चन है a person who is easily be fooled, that's called that's called gullible. Okay, spelling होती है G U double L I B L E, gullible means होता है सीधा साधा, यानी एक व्यक्ति जिसे आसानी से मूर्ख बनाया जा सकता है उसे हम गॉलिबल सीधा साधा बोलते हैं। ओके, तो स्पेलिंग को आपने ध्यान से देख लेना है, G U double L I B L E. Okay, fifth and last one word substitution है list of explanation of words, यानी शब्दों के उच्चारण की एक सूची, उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं ग्लॉसरी। स्पेलिंग होती है G L O double S A R Y, glossary means होता है शब्द संग्रह। ओके, तो इस तरह हमारा one word substitution का पार्ट कंप्लीट हो चुका है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट synonyms की तरफ। एंड synonyms में हमारा सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है ऑन लुकर्स। ऑन लुकर्स मीन्स होता है दर्शक। स्पेलिंग होती है O N L double O K E R S and इसका जो synonyms वर्ड होता है वो होता है ऑडियंस। एंड सॉरी यहाँ पे ऑन लुकर्स दोबारा हो गया है। एक और इसका synonyms वर्ड होता है वो होता है पासर्स बाई। स्पेलिंग होती है P A double S E R passer by. Okay, passer by means भी होता है दर्शक, तो इसको ध्यान दीजिए आप। सेकेंड मीनिंग है सैटर्ड। सैटर्ड मीन्स होता है तबाह करना। स्पेलिंग होती है S H A double T E R E D, shattered. And इसका जो synonyms वर्ड होता है वो होता है डिस्ट्रॉय एंड डेकीमेट। स्पेलिंग होती है D E S T R O Y and decimate की स्पेलिंग होती है D E C I M A T E. Okay, थर्ड मीनिंग है फंडामेंटल। फंडामेंटल मीन्स होता है मौलिक। स्पेलिंग क्या होती है? F U N D A M E N T A L. And इसका जो synonyms वर्ड होता है वो होता है बेसिक एंड एलिमेंट्री। स्पेलिंग होती है B A S I C and elementary की स्पेलिंग होती है E L E M E N T A R Y. Okay, fourth meaning है इंड्यूस्ड। इंड्यूस्ड मीन्स होता है प्रेरित करना। तो इसका स्पेलिंग होता है I N D U C E D and इसका जो synonyms वर्ड होता है वो होता है इनकरेज एंड बूस्ट। एक और synonyms वर्ड होता है वो होता है फिलअप। ओके, सॉरी फिलिप होता है, एफ आई, स्पेलिंग एक बार चेक कर लीजिएगा आप लोग, F I double L I P. Okay, तो इसके मीन्स होता है प्रेरित करना। Okay, fifth and last meaning है रिलायबल। रिलायबल मीन्स होता है भरोसेमंद। स्पेलिंग क्या होती है? R E L I A B L E and इसका जो synonyms वर्ड होता है वो होता है ट्रस्टवर्दी एंड कैंडिड। स्पेलिंग होती है T R U S T W O R T H Y and इसका सेकेंड synonyms वर्ड होता है कैंडिड। स्पेलिंग होती है C A N D I D. Okay, तो इस तरह हमारा synonyms का भी पार्ट कंप्लीट हो चुका है। अब हम चलते हैं अपने एक न्यू सेशन रूट वर्ड्स की तरफ। तो सबसे पहले रूट वर्ड्स क्या होता है, what is root word, definition क्या है? तो a basic word to which affixes are added is called a root word because it forms the basics of a new word. यानी रूट वर्ड एक वर्ड होता है जिसमें न तो उपसर्ग लगा होता है और न ही अंत में प्रत्यय लगा होता है, बट हम उसमें अफिक्स एंड सफिक्स जोड़कर उसको एक नया वर्ड बनाते हैं। तो आपको वर्ड ध्यान दे लेना है ओमनी। ओमनी मीन्स क्या होता है? आल, सभी। ओके, ये वर्ड आपको ध्यान देना है। ओमनी मीन्स होता है आल या सभी। अब चलिए हम चलते हैं, सबसे फर्स्ट मीनिंग है ओमनी साइंट। ये देखिए दो वर्ड से मिलकर बना है, omni and scient. Scient word जो होता है वो साइंस से रिलेटेड होता है। तो ओमनी मतलब सब कुछ और सब, सभी विज्ञान या सब कुछ जानने वाला, यानी एक पर्सन नोइंग एवरीथिंग, एक व्यक्ति जो सब कुछ जानता है उसे हम बोलते हैं ओमनी साइंट। हिंदी होता है सर्वज्ञाता। क्या होता है? सर्वज्ञाता होता है, जो सबके बारे में जानता है या सर्वज्ञानी होता है। ओके, सेकेंड मीनिंग है ओमनी पोटेंट। ओमनी पोटेंट मीन्स होता है आलमाइटी, सर्वशक्तिमान, यानी जिसके पास सभी पावर होती है उसे हम बोलते हैं omnipotent, omni plus potent. Okay, third meaning है ओमनीलोक्वेंट, यानी speak about everything, speaking about everything, मतलब सभी चीज़ों के बारे में बोलने वाले को हम क्या बोलते हैं? Omniloquent. Spelling O M N I L O Q U E N T. Okay, fourth meaning है omni present. Omni plus present, यानी सब जगह जो प्रेजेंट होता है, उपस्थित होता है, उसे हम बोलते हैं omnipresent, one who present everywhere. Omnipresent means होता है सर्वव्यापी। ओके, फिफ्थ एंड लास्ट मीनिंग है ओमनीबस। ओमनीबस मीन्स होता है गैदरिंग ऑफ ऑल थिंग्स, यानी सभी वस्तुओं के संग्रह को क्या बोलते हैं हम? ओमनीबस, सर्वसंग्रह। स्पेलिंग क्या होती है? O M N I B U S. तो फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें एंड अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.